तो दोस्तों सेंट्रल एम्प्लॉयज़ के लिए एक काफ़ी अच्छी खबर आने वाली है, उनकी Salary जो है वो बढ़ सकती है हज़ारों रुपए तक। मैं आप लोगों को पूरा कैलकुलेशन भी बताऊंगा और क्या रीज़न है जिसकी वजह से आप लोगों की Salary बढ़ सकती है। तो आप लोगों ने थंबनेल पे तो देख ही लिया होगा कि DA आप लोगों का बढ़ सकता है चार परसेंट तक। अब ये चार परसेंट DA बढ़ेगा तो आप लोगों की Salary कितनी मिलेगी, प्लस DA होता क्या है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोगों की जो Salary होती है ना, उसमें एक पार्ट जो होता है, एक हिस्सा जो होता है जो गवर्नमेंट आप लोगों की महंगाई को ध्यान में रख करके बनाई है, जो कि Dearness allowance होता है, जिसे आप लोग महंगाई भत्ता भी बोलते हो। तो वो हर छः महीने पे गवर्नमेंट Calculate करती है कि कितना महंगाई भत्ता चल रहा है, उसके हिसाब से आप लोगों को कितना महंगाई भत्ता मिलना चाहिए। तो पहले क्या था कि बयालीस परसेंट था, फिर चार परसेंट बढ़ाया गया, जबकि चालीस, जो 46 परसेंट हुआ। अभी ये चार परसेंट बढ़ जाता है तो जा करके 50 परसेंट हो जाएगा। अगर ये बढ़ता है तो जुलाई से आप लोगों को इसका फायदा मिलने लगेगा, यानी कि आप लोगों का DA आप लोगों के Salary में काउंट होकर के आप लोगों के इन हैंड मिलने लगेगी। अब यहाँ पे आप लोगों का DA Calculate कैसे होता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए, Salary में आप लोगों का जो मेन Salary होता है वो होता है basic salary, ठीक है। अब basic salary पे जो भी आप लोगों को अलाउंस मिलते हैं वो बढ़ करके आप लोगों को इन हैंड Salary मिलती है। अब जैसे कि मान लीजिए basic salary आपकी एक लाख रुपए है, उस पर ग्रेड पे आप लोगों को दस हजार रुपए है, तो इन दोनों को आप सम कर लीजिए, यानी कि एक लाख दस हजार रुपए हो गया। अब इसमें मान लीजिए कि 46 परसेंट पहले था और चार परसेंट अगर बढ़ जाता है तो 50 परसेंट हो जाता है। तो 50 परसेंट आप इन ग्रेड पे प्लस basic salary का निकाल लीजिए, यानी कि एक लाख दस हजार का 50 परसेंट कितना हो जाता है, पचपन हजार रुपए। अब जो आप लोगों की पूरी Salary बनेगी वो बनेगी एक लाख पैंसठ हजार रुपए, यानी कि एक लाख दस हजार रुपए वो और पचपन हजार रुपए आप लोगों का DA, यानी कि महंगाई भत्ता। अब ये तीनों मिला करके जो आप लोगों की इन हैंड Salary बनेगी वो आप लोगों की ये महंगाई भत्ता जब ये चार परसेंट बढ़ जाएगी तो मिलेगी, वरना अभी 46 परसेंट पे जो भी आप लोगों को मिल रहा है वो मिलता रहेगा। अब इसका फायदा केवल एम्प्लॉयज को ही नहीं मिलेगा। एम्प्लॉयज की बात करें तो ऑलमोस्ट 49 लाख एम्प्लॉयज हैं, सेंट्रल एम्प्लॉयज हैं, और वहीं पे 68 लाख ऑलमोस्ट, मुझे एग्जैक्ट डेटा नहीं पता है, बट 68 लाख ऐसे पेंशनर्स हैं जिनको इनका फायदा मिलने वाला है, ठीक है। पेंशनर्स इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि किस, अभी तक कई लोगों को ओपीएस के थ्रू पेंशन मिल रही है, तो उनके, उनकी पेंशन बढ़ करके मिलेगी जब ये DA बढ़ेगा। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी होगी और आप लोगों को सब कुछ मैं समझा पाया होऊंगा। अगर आप लोगों को कोई कंफ्यूजन हो तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिए, और इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को क्लिक करना। तो चलो हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।